इंदू का तेहवार हो या फिर हो मुस्लिम का तेहवार खुशियों तो जलक ही जाता है हर एक बैक्ति के चहरे पर देख रहे होंगे कि मुस्कान ही मुस्कान है और आपस में भाई चारा के तरह गला मिल रहे हैं हलाकि आज जैसे कि आप सभी को जहनकारी होगा कि सायद आज आप सभी जानते होंगे कि आज इद है तो सबसे पहले इद की धेर सारी बधाई सुब कामना है सभी मुस्लिम भाईयों को हम बीबी एल न्यूस टीम के और से क्या प्रयास करेंगे और यहां पर तमाम लोग इनसे बाधचीत करने Kids करेंगे हर रहने हं में खास तो पर इ launcher पषिए है पूरा जानकारी दे सकेंगे तो इधर देख सकते हैं अभी तो हलाकि इनसे बात करने में थोड़ा कठनाई गोरी लेकिन इनसे बात करेंगे सबसे पहले आप सभी को BBL न्यूज टीम के और से इद की धेर सारी बधाई सूब कामना है जानना चाहेंगे आखिर यहां इद के सूब अफसर पर और क्या क्या परकिरियार आते हैं क्या क्या कार रहते हैं सबसे पहले तो मैं BBL चैनल को मैं बहुत बहुत धल्य बात देता हूँ और सबसे बड़ी बात है हम लोग एद जो है न एक महना तो रोजा हम लोग रखते हैं और एक महना रोजा रखने का बात जो है एद होता है सब में उत्सा होता है सब गले मिलते हैं सबी भाई मील करके जितना भी है हिंदू मुस्लिम जो भी है सब एक खुसी की एक लहर होता है और ये खुसियां को पौने के लिए लगभग एक मन्त रोजा रखना परता है यानि कि लगभग तीस दिन भूके रहिएगा और साम को इफ्तार होता है ना सुबा सेहरी खाते हैं और साम के 6 buds क करके 10 לי yet पांच meни जैसे हो उतार करते हैं हम लोग उसके बाद पिर तरावी के नमाज परते हैं उसके बाद खाना होना खाते हैं फिर सुबा चार बजे फिर सेरी खाते हैं बस इसी तरह पुरा एक महना चलता है और एक मंत के बाद इद आता है जैसे कि खुसी का लाहर हर बेक्ति में देखने को मिल रहा होगा और यहां के और कुछ लोगों से बातचीत करेंगे उनसे भी जानकारी देने का प्रियास क्या करना परता है किस तरह से रहना परता है क्या-क्या परकिर्या देखिए पहले तो मैंनो रोजा रखना परता है रोजा रखने के बाद जब रोजा खतम होती है तो इदगा आते हम लोग नमाज परते हैं दो रिकाद को और इसके बाद अभी जाएंगे बिन दस से वे खाएंगे और सब से मिलेगे गलाएंगे आप सब भी खाएंगे और इसमें जहां से हम सब महीनों भर रोजा रखते हैं तरावी परते हैं नमाज परते हैं और यह सब अवादत करके और हम लोग आज के दिन खुसियां मनाते हैं हिंदु मुसल्मान सब मिलकर जूलकर यह एक ताका प्रब है और सब मिल जूलकर खुसियां मनाते हैं और यहां के कुछ ब्रेक्टी से बाचीत करने का प्रियास करेंगे क्या कहना चाहेंगे एद के सुबब सब्से पहले तो मैं तमाम आपके देखने वालों को भीवर्स को एद की मुबारिक बात देता हूँ और यही कहना चाहेंगे कि यह एद की एद का दिन है बहुत ही मुबारिक और शादमानी का दिन है हम तमाम देशवासी और तमांग खास करके मुसल्मान भाईयों के लिए ये एक बहुत बरी खुशी की बात है ये एद मनाई जाती है रमजान के रोजे रखने के बाद पूरे तीस रोजे मुकमल करने के बाद नमाद तरावी मुकमल करने के बाद ये तो बस यही पैगाम देना चाहता हूँ कि आप लोग हर साल की तरह हमेशा जब भी एद का मौका है आप लोग इसी तरह प्यार और महबत और शादमानी बनाए रखे और मैं आप तमामी फ्योर्स को अपना सलाम पेश करता हूँ इधर भी देख सकते हैं खुसियों का लहर दिख रहा होगा हर एक चहरे पर मुस्कान दिख रहा होगा हम यहाँ कोछ बच्चियां से बाचीद करने का प्रियास करेंगे आप लग इद के बारे में आप या जानकारी आपके पास पहले से है या नहीं कोमेंट करके जरूर बताए तो इसी तरह का न्यूज पाने के लिए जूरे रहे हैं बी बी आल न्यूज के साथ धन्यवाद जया है